हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे टायर स्पेसिफिकेशंस के बारे में, लेकिन आज की यह जो हमारी क्लास है यह हमारी आखिरी क्लास होगी और यह क्लास आपकी अधिक से अधिक चार से पाँच मिनट की होने वाली है, क्योंकि यह जो क्लास है आपकी इसमें आपको सिर्फ एक दो पॉइंट ही जानने होंगे जो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। और अभी आपको जो लास्ट की तीन चार क्लासेस मिली हैं यह आपकी सारी की सारी क्लासेस एक व्हीकल के यूज़र मैनुअल से ली गई हैं। तो चूँकि आपका जो syllabus है उसमें कुछ भी डिसाइड नहीं दिए है, सिर्फ आपके टॉपिक बता दिए गए हैं कि आपके कौन-कौन से टॉपिक से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो इसलिए मैं कुछ इस तरह से काम कर रहा हूँ जिससे कि आपके टॉपिक से संबंधित कोई भी चीज़ें छूटने ना पाएँ, जिससे कि आपका कोई भी क्वेश्चन भी ना छूटने पाए। तो यह हमारा आज का आखिरी टॉपिक होगा और इसके बाद फिर हम करेंगे Mock Test। Mock Test भी आपका दो तरह से होगा। जो पहले आपकी क्लासेस आएंगी उसमें आपको एक तरह से कह सकते हैं कि आपको टॉपिक वाइज Mock Test मिलेंगे। जैसे पहले आपको जीके का Mock Test मिलेंगे, दो तीन पेपर जीके के आपको मिलेंगे पचास पचास या सौ सौ के क्वेश्चंस के। उसके बाद आपके मिलेंगे एक, एक पेपर आपका करंट अफेयर्स का मिलेगा। उसके बाद आपका रहेगा व्हीकल मैकेनिक के जितने भी टेक्निकल पार्ट हैं, जैसे ब्रेक हो गया, क्लच हो गया, फ्यूल सिस्टम हो गया, इन सारी चीज़ों के पचास पचास या सौ सौ क्वेश्चंस करके आएंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी और एक दो पेपर Mock Test आपको कंबाइंड मिल जाएंगे। ठीक है, तो ये हमारा अभी का प्लान है। तो चलिए फ़िलहाल देखते हैं आज हम ये टायर स्पेसिफिकेशंस में। तो जो टायर स्पेसिफिकेशंस होते हैं इन्हें बदलने के लिए या इनको सही रूप से काम में लाने के लिए हमें कुछ प्रोसीजर को फॉलो करना पड़ता है या हमें कुछ कंडीशंस के समय उसमें लगाना होता है। जो टायर होता है उसमें ड्राइविंग डोर में और उसके मैनुअल में एक स्टिकर लगा होता है। जब आप नया टायर लेते होंगे होंगे तो उसके मैनुअल में कुछ लिखा रहता है या कि आप टायर में भी देखते हैं कि कुछ लिखा रहता है। तो उन सारी चीज़ों के बारे में हमें जानना है। यहाँ पर जो टायर होता है उसके निर्देशों में मुख्य रूप से उसकी गति की रेटिंग, यानी कि यह टायर कितना स्पीड से चलेगा, या एक एवरेज स्पीड दी रहती है कि आप यदि इस एवरेज स्पीड से अपने टायर को चलाते हैं तो टायर तो आपके जो टायर होगा उसकी लाइफ कितनी लंबी होगी, इसके भार कितने, यानी कि कितना वजन तक सह सकता है, या इसके आकार यानी कि रेडियल वगैरह, इसकी सारी सारी चीज़ें इसमें शामिल रहती हैं। तो जो यहाँ पर टायर है, तो टायर के जो आप जैसे नया टायर लेते हैं तो यहाँ पर कुछ आपको डायमेंशंस दिए रहते हैं जिन्हें आपको जानना ज़रूरी होता है। इसमें से कुछ डायमेंशंस होते हैं, जैसे यहाँ पर जो आपका नाम नेम लिखा हुआ है तो यहाँ तो आपका कंपनी का नेम आ जाएगा। साथ ही साथ में यहाँ पर आपका ये वाला जो पार्ट है ये आपको इम्पोर्टेंट है और ये वाला पार्ट, ये दो चीज़ें आपको इम्पोर्टेंट है, बाकी ये तो आपकी उतनी इम्पोर्टेंट नहीं है। यहाँ पर जैसे आप देखिए यहाँ पर P two P two one five oblique sixty five R one five लिखा हुआ है। तो ये जो पैसेंजर कार टायर है या जो कार का टायर है P P two one five six five और आर है। तो यहाँ पर पी का मतलब होता है पैसेंजर होता है और इसका जो एक नॉमिनल विड्थ होता है मिलीमीटर में दिया है। यहाँ भी आप देख सकते हैं मिलीमीटर में दिया गया है। ये जो आपका विड्थ है यानी कि रेशो हाइट की और इसकी विड्थ की जो रेशो है वो एक तरह से यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर जो आर का मतलब है, आर का मतलब रेडियल होगा और रिम की डायमीटर यहाँ आर के राइट साइड में दी गई है, यानी कि आर फिफ्टीन है, यानी कि जो आपके रिम की डायमीटर है वो कितना है, पंद्रह फिफ्टीन है। लोड इंडेक्स, लोड इंडेक्स आपका यहाँ पर दिया रहता है नाइन्टी फाइव एच। इसके अलावा जो आपके कुछ और जैसे यहाँ पर मैक्सिमम लोड रेटिंग है, तो यहाँ पर मैक्सिमम लोड रेटिंग यहाँ पर आपकी दी रहती है। आप यहाँ पर जब नया टायर आप लेंगे तो आपको यहाँ पर क्लियरली दिख जाएगा कि आपकी यहाँ जो मैक्सिमम लोड रेटिंग है वो कितना लिखी रहती है। यहाँ पर मैक्सिमम लोड रेटिंग लिखी रहती है। इसी तरह से आपका जो टायर का प्लाई कंपोजिशन है तो उसमें कौन-कौन से मटेरियल यूज किए गए हैं वो सारी सारी चीज़ें इस साइड में लिखी हुई होती हैं। आपको जब अपने टायर का प्रेशर मेजर करना होता है तो आपको कई तरह के इंस्ट्रूमेंट दिखाई पड़ते हैं। जैसे आपका ये पहला इंस्ट्रूमेंट है जो हालांकि अब यूज़ में नहीं रहता है, इसे बोलते हैं pen size tyre pressure gauge. जो अभी जो वर्तमान में हमें करंटली में यूज़ में मिलता है वो ये है round pressure, round tyre pressure gauge and hose. अच्छा, एक बात और है कि जो आपके जो टायर का प्रेशर होता है वो thirty to thirty five P S I या के पी ए होता है। टायर के जो प्रेशर होता है उसको जांचने के लिए किन चरणों का या किन स्टेप्स का हमें ध्यान रखना होता है। सबसे पहले हमें जो टायर का वॉल्व होगा उसको वॉल्व कैप को हटा देंगे। यानी कि एक प्रश्न यहाँ भी बन सकता है कि जो आपका टायर का वॉल्व होता है, आपने देखा होगा कि रबर का एक वॉल्व लगा रहता है जहाँ से हमें एयर उसमें भरना होता है, तो उस वॉल्व को हमेशा हमें रखना चाहिए, उसके कैप लगा के रखना चाहिए। ये ये आपकी सावधानी में आ जाता है। गेज को वॉल्व तक संरेखित करें, यानी कि जो आपका गेज होगा जिससे आप गेज प्रेशर या जिससे आप प्रेशर को मेजर करने वाले हैं उसको आप उस वॉल्व पर अच्छे से उसको संरेखित करें, यानी कि उसका अलाइनमेंट सही से बनाएं और उसके साथ उस वॉल्व पर दबाएं। दबाने पर आप देखेंगे कि जो आपकी छड़ी वाली गेज होगी वह आपकी बाहर निकल आती है। ये आपकी पेन वाले गेज की बात हो रही है, ठीक है। और वहाँ से फिर आपको जो आपके प्रेशर गेज होगा वह आपको पता चल जाता है कि आपके टायर में इस समय कितना प्रेशर है। जो टायर का दबाव है, यह लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जो टायर का दबाव है उसे पी एस आई या के पी ए में मापा जाता है। यहाँ पर पी एस आई का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। जो पी एस आई होता है उसका जो फुल फॉर्म है वो है पाउंड प्रति वर्ग इंच, ठीक है, पाउंड प्रति वर्ग इंच या के पी ए मतलब किलो पास्कल होता है। तो इन्हीं दो यूनिट में आपका टायर का प्रेशर मेजर किया जाता है, आप यहाँ पर देख सकते हैं।
फिर अगला है हमारा व्हील अलाइनमेंट। हालांकि यह इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी यदि संबंधित है तो हमें देख कर जाना चाहिए। जो हमारा व्हील अलाइनमेंट है, तो हमारे व्हील अलाइनमेंट के को सही करने के लिए सबसे पहले हमें अपने व्हीकल को एक जेट प्लेन पर रखना चाहिए। उस जेट प्लेन के बाद जो हमारा व्हीकल है, यहाँ पर इन दोनों रेखाओं के बीच में आपका एक जो इमेजिन रेखा होती है, या कह सकते हैं कि इमेजिन लाइन होती है, उसके बीच में आपका 90 डिग्री का कोण होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपका व्हील अलाइनमेंट है तो आपका जेट प्लेन हो गया। जेट प्लेन में आपका व्हीकल की जो बॉडी है वह एक दूसरे से यानी कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन के बीच में यदि आप उसमें ड्रॉ करें तो वो हमेशा 90 डिग्री के इक्वल में आनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि जो आपके व्हील का अलाइनमेंट है, तो व्हील को अलाइनमेंट को भी ठीक करने के लिए आप यहाँ पर इस तरह से आप मार्क कर सकते हैं, यहाँ पर भी 90 डिग्री का ही कोण आना चाहिए। तो बस इसमें आपकी इतनी है कि व्हील अलाइनमेंट के लिए व्हील के व्हील में और उसका जो प्लेन होता है जहाँ पर आपका व्हीकल रखा हुआ है, उन दोनों के बीच में कितने डिग्री का कोण बनना चाहिए। तो आप कह सकते हैं कि 90 डिग्री के आसपास का कोण बनना चाहिए। हालांकि यह एट eighty nine point eight five के आसपास होता है, लेकिन आप इसको लमसम में 90 डिग्री आप इसको करेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये थी आपकी एक बहुत ही छोटी सी बात टायर प्रेशर की। अब कल से आपको मिलने शुरू होंगे आपके सारे के सारे Mock Test. आप पहले आपको जीके के Mock Test मिलेंगे, कम से कम दो पेपर, एक पेपर आपका करंट अफेयर का मिलेगा, उसके बाद आपके टेक्निकल पार्ट मिलने शुरू हो जाएंगे। तो मिलते हैं आपसे हम अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।